बहुत पुरानी बात है एक गाउं में दो लड़के रहते थे एक का नाम ग्यानी और दूसरे का नाम बुद्धिमान था लेकिन दोनों पढ़ने लिखने में बहुत कमजोर थे दोनों के मातापिता उनको लेकर बहुत परिसान थे उन्होंने ग्यानी और बुद्धिमान को अच्छी सिक्षा देने के लिए बनारस भेज दिया ग्यानी और बुद्धिमान ने बनारस में कुछ बर्स रहकर अध्यन किया अब दोनों ही अच्छी सिक्षा ग्रहन कर बिद्धवान हो चुके थे बिद्धवान होने के साथ ही उनमें इस बात का घमंड भी आ गया था कि वे बहुत बिद्धवान है हर जगय दोनों ही अपने को स्रेश्ट और दूसरे को नीचा दिखाने का प्रियत्न करते थे दोनों को कई बार उनके सिक्षकों ने इस बारे में समझाया किन्तु दोनों अपने को ही स्रेश्ट समझते थे सिक्षक खतम होने के बाद दोनों को बनारस से अपने गाउं बापस लोटना था रास्ता बहुत लंबा था चलते चलते उन्हें रात हो गई और उन्होंने एक गाउं में अपना डेरा डाला गाउं के जमिदार को पता चला कि उनके गाउं में बनारस के बिद्वान आये हैं जमिदार साहब ने दोनों बिद्वानों को रातरी बिस्राम और भोजन के लिए अपने घर आमंतित किया ग्यानी और बुद्धिमान दोनों जमिदार के घर आ गए जमिदार ने दोनों के रुकने की अलग अलग विविस्ता की और स्वादिष्ट पकवान बनवाए जमिदार पहले ग्यानी के पास गया और हालचाल पूछने लगा जमिदार पहले तो ग्यानी से बहुत प्रभावित हुआ किन्तु अपने गमंड और बुद्धिमान को उनीचा दिखाने के लिए ग्यानी जमिदार से बोला बुद्धिमान तो नाम का बुद्धिमान है इतने दिन बनारस में रहकर भी बह कुछ नहीं सीखा और अभी वी गदा ही है ग्यानी की बाते जमिदार को अच्छी नहीं लगी ग्यानी से मिलने के बाद बह बुद्धिमान से मिलने गया बुद्धिमान ने भी ग्यानी की तरही बाते की और कहा ग्यानी को कोई ग्यान नहीं है और वह तो वैल है जिसे कुछ नहीं आता जमिदार दोनों से बहुत निरास हुआ और कुछ देर पस्चात उसने ग्यानी और बुद्धिवान को भोजन के लिए बुलाया दोनों भोजन के लिए आए और जब दोनों को थालिया पुरोशी गई तो थाली में घास और भूसा था थालिया देखकर दोनों जमिंदार पर बहुत क्रोधित हुए और बोले आपने यहां हमें बेचिती करने के लिए बुलाया है क्या हम कोई जानवर हैं जो आप हमें भूसा और घास खिला रहे हैं जमिनदार हाद जोड़कर बोला मान्यवर आप बिद्वान है और मेरे महमान है मेरा उद्देश से आपकी बेचिती करना नहीं है आप दोनों ही विद्वान होकर एक दूसरे को बैल और गधा बोल रहे थे इसलिए बैल और गधे को जो भोजन पसंद है मैंने आपको वही भोजन परुश दिया जमिंदार की बात सुनकर ग्यानी और बुद्दिवान को अपनी गलती का एहसास हुआ और दोनों ने एक दूसरे से च्छमा मांगी और जमिंदार को धन्यवाद दिया फिर जमिंदार ने भी दोनों को स्वाधिष्ट बियंजन खिलाए और दोनों का सम्मान किया इस कहानी से हमें क्या सिक्षा मिलती है कोई कितना ही बड़ा विद्वान क्यों न हो अगर दूसरी को नीचा दिखलाने का प्रियत्न करता है तो उसे नीचा देखना पड़ता है तो दोस्तों मुझे आसा है कि आज की ये कहानी आपको बहुत अच्छी लगी होगी जय भारत